कि अधिए विडियो में हम डिस्कुस करेंगे डिफ्रेंशल मैनोमेटर इसे स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बैल लाइकिंग का बटन प्रेस करें जिससे सारे नौटिफिकेशन आप तक आती रहें तो चलिए वी पहले देखते हैं कि जो डिफ्रेंशल मैनोमेटर होते हैं यह क्या है जो इससे करते हैं वहां आप में इन मैनोमेटुरेंशल मैनोमेटर Mr one自 वाले हैं तो इभाण वाले हैं तो 2 पॉइंट्स जो है आपके उनके बीच का डिफ्रेंस यानिकि उनके बीच का जो प्रेशर डिफ्रेंस है वह फाइंट करने वाले हैं अब इसका देख लेते हैं इसका जो चालर श neo simple manometer की तरह ही होता है जैसे कि आपको simple manometer में youtube meter देखने को मिला था वैसे ही ये differential manometers भी होते हैं इसमें भी youtube manometer होता है और youtube manometer के दोनों end पर जो differential manometer है यहाँ पर क्या है हम two points के बीच का difference major करेंगे तो यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं youtube जो है हमारा manometer उसके दोनों end पर दो वैसल लगाएंगे यह दो pipes लगाएंगे माल लेते हैं कि हमने यहाँ पर दो pipe लगाएं एक है pipe 1 और एक है pipe 2 तो यहाँ पर आपको जो आपका diagram है यहाँ पर आपको बहुती easily देखने को मिल जाएगा कि हमने यहाँ पर तो माल लेते हैं कि pipe 1 में जो हमने liquid लिया है या जो भी fluid लिया है उसका pressure ज़्यादा है pipe 2 से और manometer यानि कि youtube manometer जो हमने लिया है इसके अंदर जो हमने fluid भरा है उसकी density ज़्यादा है यह तो हम जानते हैं कि जब हमारे youtube manometers हम use करते हैं तो उसमें हम YouTube manometers जो होते हैं उसमें हम ऐसा fluid यूज़ करते हैं जिसकी density जादा हो और वो उस fluid में घुलंचील ना हो जो हमारे pipe ये vessel में हमने लिया हुआ है तो यहां पे भी हमने वही किया है यहां पे हमने next क्या किया है कि यह जो आपको diagram में ZZ देखने को मिल रहा है यह हमने लिया है datum line यह जिसे हम कह सकते है reference plane reference plane हम उसे लेते हैं जहां पे हमारे YouTube manometer होता है इसके एक end या निकि lower level जहां होता है वहां से हम reference plane कहें या datum line कहें उसे मानते हैं क्योंकि इसके नीचे जो भी यह area जो आपको देखने को मिलना है यहां पर जो pressure difference है वो 0 होता है यानि कि जो pressure difference है वो equal होता है आप तो अगर आप इनको measure करेंगे तो उनकी जो value होगी वो क्या आएगी? 0 आएगी तो इसलिए हम यहां पर इस level पर जो भी हमारा reference plane है या जो भी हमारी datum line है उसको माल लेते हैं next हमने यहां पर लिया है कि अगर pipe 1 से reference plane तक का distance जो है वो h1 है और pipe 2 से जो आपने manometric fluid लिया है उसकी surface तक का distance है h2 और जो manometric fluid है उसकी surface से reference plane तक का distance है यहां पर h तो यह तो हो गए इसका construction अब आते हैं इसके operation पे मानते हैं यह जो मैंने आपको बताया है यह की माल लेते हैं कि pipe 1 में क्या है जो liquid भरा हुआ है उसका pressure ज्यादा है pipe 2 से तो अगर pipe 1 का pressure ज्यादा होगा तो वो क्या करेगा manometric fluid पे ज्यादा pressure अपलाई करेगा जिसकी वज़े से आप देखेंगे कि H1 जो distance है वो ज्यादा है H2 से because यहाँ पे जो हमारा fluid है उसका pressure ज्यादा है इसलिए वो ज्यादा pressure अपलाई कर रहा है हमारे manometric fluid पे जिसकी वज़े से manometric fluid का जो level है वो नीचे चला गया है वहीं अगर आप दूसरी side देखेंगे यानि कि right limb पे देखेंगे तो वहाँ भी manometric fluid का जो level है वो ऊपर है विकॉज यहाँ पे जो हमने liquid या fluid या उसका pressure कम है जिसकी वज़े से वो ज्यादा pressure अपलाई नहीं कर पा रहा है इसलिए यह जो level difference है यह आपको इस YouTube manometer में देखने को मिल रहा है अब हम माल लेते हैं कि जो pipe 1 है हमारा उसके liquid या इसके fluid की density है rho 1 जो हमने fluid लिया है उसकी density है rho 2 यहाँ पे जो h1 है वो pipe 1 से reference plane तक का distance है और जो h2 है वो manometric fluid से pipe 2 तक का distance है और यह जो h हमने लिया है यह क्या है reference plane से h2 तक का difference अब यहां पर हम क्या करने वाले हैं प्रेशर एट रेफरेंस प्लेन लेने वाले हैं यानि कि जो हमने रेफरेंस प्लेन लिया है वहां पर क्या प्रेशर होगा यह देखने वाले हैं तो इसके लिए हम एक बहुती सिंपल सा कंडिशन फॉलो करेंगे simple सा rule follow करेंगी और वो क्या होगा pressure at left limb it's equal to pressure at right limb तो यहां पर जो हमारा pressure है left और right limb पर अब उसे देख लेते हैं कि यह जो हमारा left limb है इसमें क्या है pipe 1 से reference plane तक का distance है h1 तो यहां पर हम कौन सा formula यूज़ करने वाले हैं जो हम पहले भी यूज़ करते आए हैं pressure it's equal to rho g h तो यहां पर हम क्या करने वाले हैं जो distance है पहले उसे लिखेंगे h1 प्लस rho g h वाला formula करेंगे यूज़ तो rho क्या है यहां पर rho 1 है और h क्या है simple h है h क्या था हमारे इस formula में pressure head तो pressure head तो same ही रिया जाएगा इसलिए हमने यहां पर h ही यूज़ किया है it's equal to right limb पर देखेंगे तो यहां पर क्या जाएगा h2 प्लस rho 2 h अब हम यहां पर क्या करेंगे h1 minus h2 कर लेंगे equal to h rho 2 minus h rho 1 और h को वाह से common ले लेंगे यहां पर जो h है वो मैंने आपको बताया क्या है pressure head तो उसे आप जो आपका differential manometer है उसकी reading लेकर इस formula में put कर सकते हैं जिससे आपको 2 points के बीच का जो pressure difference है वो बहुती easily find हो जाएगा तो यही होता है differential manometer इसका जो basic use है वो हम क्यों करते हैं या कहां करते हैं जहां हमें 2 points के बीच का pressure difference find करना हो तो आज के लिए बस इतना ही I hope कि आपको वीडियो पसंद आई हो और आपके लिए helpful रही हो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे like करें जदे से जदा शेयर करें और इस channel पर नहीं है तो इसे subscribe करना बिलकुल न भूलें और मुझे comment box में जरूर बताएं कि आपको आपको वीडियो कैसा लगाओ ?